नमस्कार दोस्तों, आप सभी का अपने इस चैनल पर मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि मेरे पास यह एक LED bulb है जो कि 12 वोल्ट 9 वाट में है। इसे हम 12 वोल्ट की बैटरी से चलाते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो पर मैं आपको इस बल्ब को बिना किसी बैटरी के, बिना किसी सोलर पैनल के और बिना किसी 230 वोल्ट एसी करंट दिए हुए आपको दोस्तों इसे चलाकर दिखाऊँगा और इसे चलाने से आपका बिजली का बिल भी नहीं आने वाला है। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिएगा, आप किस प्रकार से बिना बिजली का यूज किए हुए इसे आप चला सकते हैं। तो दोस्तों, इस LED bulb को बिना किसी बैटरी, बिना किसी सोलर पैनल के चलाने के लिए हमें कुछ सामान लेना होगा। तो मेरे पास फ़िलहाल यह 12 वोल्ट का डीसी LED bulb है। आप 9 वोल्ट का या फिर 4 वोल्ट का LED bulb भी ले सकते हैं। फ़िलहाल दोस्तों मेरे पास यह 12 वोल्ट 9 वाट का डीसी LED bulb है। इसके अलावा हम इस प्रकार से चार डायोड लेंगे, जिसका नंबर होगा चार हज़ार सात। आप किसी भी नंबर का डायोड लेकर इस प्रकार से चार डायोड लेकर आपको ब्रिज रेक्टिफायर बना लेना है। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने इसे बनाया है। और इसका जो पॉजिटिव आउटपुट है और निगेटिव आउटपुट है उस पर आपको एक एक हज़ार म्यू एफ पच्चीस वोल्ट या कि फिर एक हज़ार म्यू एफ सोलह वोल्ट का कैपेसिटर आपको इस प्रकार से लगा लेना है। और अब दोस्तों आप देख सकते हैं कि यह इसका इनपुट वाला पॉइंट है और यह इसका दूसरा वाला इनपुट वाला पॉइंट है और यह इसका निगेटिव आउटपुट है और यह इसका पॉजिटिव आउटपुट है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, तो हम दोस्तों एक इस प्रकार से कॉपर का वायर लेंगे और इस वायर को सबसे पहले हम जो हमारे घरों पर अर्थिंग होता है उस पर दोस्तों हम इसे लगा देंगे। लेकिन मेरे पास अर्थिंग नहीं है, इसलिए मैं क्या करूँगा कि जो हमारे घर का पिलर है, तो पिलर में दोस्तों जो राड लगा होता है तो यहाँ मैं इसे लगाऊंगा। तो आप देख सकते हैं कि यह पिलर का राड है और इस पर थोड़ा सा मैंने जंग इसका हटा दिया है और इसे दोस्तों मैं इस पर लगा लेता हूँ। तो इस प्रकार से मैं इसे यहाँ अर्थिंग के लिए लगा लूँगा, क्योंकि दोस्तों मेरे घर पर अर्थिंग का कनेक्शन नहीं है। तो आपको इस प्रकार से अर्थिंग जो है इस प्रकार से लगा देना है। अगर दोस्तों अर्थिंग नहीं है तो आपको फिर अर्थिंग बनाना पड़ेगा। तो इस प्रकार से आपको इसे लगा लेना है। और इसका जो दूसरा वाला छोर होगा इस प्रकार से, तो हम दोस्तों क्या करेंगे कि यह जो ब्रिज रेक्टिफायर सर्किट है इसके एक इनपुट वाले पॉइंट पर हम इसे इस प्रकार से लगा देंगे।
और इसका जो LED bulb है तो LED bulb का जो हमारा निगेटिव वाला वायर है, हम इस निगेटिव आउटपुट के साथ में इस प्रकार से लगा देंगे। और इसका जो पॉजिटिव वाला वायर है, इसे हम दोस्तों इसके आउटपुट वाले पॉइंट पर इस प्रकार से लगा देंगे। अब दोस्तों आप इस 12 वोल्ट के LED bulb को बिना किसी बैटरी के, बिना किसी सोलर पैनल के, बिना किसी 230 वोल्ट एसी करंट के आप किस प्रकार से बिल्कुल फ्री में चलाएँगे। तो अब दोस्तों आपको आना होगा आपके मेन बोर्ड के पास और यहाँ आपको सबसे पहले टेस्टर से इसका जो न्यूट्रल और फेस होता है तो आपको कंफर्म करना है। तो आप देख सकते हैं कि यह इसका राइट साइड वाला जो पॉइंट है, इसका दोस्तों फेस का है। टेस्टर यहाँ जल रहा है और यह इसका न्यूट्रल है। तो दोस्तों हम इसके फेस का उपयोग नहीं करेंगे। आपको यहाँ विशेष ध्यान रखना है, आपको विशेष सावधानी बरतना है, आपको फेस का उपयोग नहीं करना है। तो दोस्तों यह इसका फेस है तो हम इसका उपयोग नहीं करेंगे, हम केवल इसके न्यूट्रल का उपयोग करेंगे और घर के अर्थिंग का उपयोग करेंगे। तो अब दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैंने इसका कनेक्शन पहले से ही कर लिया है। यह हमारा अर्थिंग वाला वायर है जो कि हमने इस ब्रिज रेक्टिफायर के इनपुट वाले पॉइंट पर जोड़ दिया है। और दोस्तों इसका एक जो इनपुट वाला पॉइंट है बचा हुआ है। अब आप देखिएगा कि यह बिल्कुल फ्री में, मतलब कि बिना किसी इलेक्ट्रिसिटी के, बिना किसी बैटरी के किस प्रकार से जलेगा। तो दोस्तों मैं इसे आपको चलाकर भी दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं बटन भी बंद है। और दोस्तों एक विशेष बात आप याद रखिएगा कि आपको इसके फेस का उपयोग नहीं करना है जहाँ 230 वोल्ट सप्लाई होता है, याद रखिएगा। तो हम इसे इस अर्थिंग वाले, मतलब कि न्यूट्रल वाले पॉइंट पर लगाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो LED bulb है 12 वोल्ट वाला, यह जल चुका है। अगर दोस्तों हम इसे छूते हैं तो हमें करंट भी नहीं लगता है। आप देख सकते हैं मैं इस अर्थिंग वाले पॉइंट को छू रहा हूँ, मुझे करंट नहीं लग रहा है। केवल आपको सावधानी यही रखना है कि आपको इस फेस वाले पॉइंट पर कुछ भी नहीं करना है, आपको इसे खाली छोड़ देना है। आपको केवल इसका जो न्यूट्रल वाला पॉइंट होता है, टेस्टर से चेक करने के बाद आपको इसका न्यूट्रल वाले पॉइंट पर एक वायर आपको लगाना है और एक दोस्तों आपका ये जो अर्थिंग वाला पॉइंट है तो आपको लगा देना है। और आप देख सकते हैं कि हमारा 12 वोल्ट का LED bulb जल रहा है। दोस्तों आप देख सकते हैं मैं बटन चालू बंद करूंगा, इस पर कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा। आप देख सकते हैं इस प्रकार से आप बिल्कुल फ्री में इस LED bulb को बिना बैटरी के, बिना सोलर पैनल के चला सकते हैं। अगर दोस्तों ये जानकारी आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, नमस्कार।